हेलो दोस्तों, क्रिकेट एक ऐसा खेले, जिसे लगबग हर कोई देखता है, और भारत में तो ये खेल खासा लोग प्री है, क्रिकेट के खेल में कितना पैसा है, ये तो सब ही जानते हैं, लेकिन क्या आपको पता है, इस खेल का सबसे बड़ा खिलारी, यानि विकेट की किमत कितनी है, क्रिकेट में जो LED स्टम्स होते हैं, उनका अविसकार किस ने किया, और इनकी किमत कितनी है, ये खेट जब भी गिरता है, तो एक खेला खुश होता है, वहीं दूसरा खेला खेला दुखी होता है, सालों पहले जो इस्टम्स क्रिकेट में चलते थे, वो बेहस सधा पारण होते थे पहले कि स्टम्स एक लगडी को काटकर सजाय जाते थे लेकिन तकनीक की मदद से इसे सुधारा गया और अब क्रिकेट में एलेडी स्टम्स चलते हैं आपको बता दी कि एलेडी स्टम्स का अविस्कार आश्ट्रेलिया के ब्रांडी एकर मैंन ने किया था और अफरीका के जिंग बिकेट सिश्टम कंपनी एलेडी स्टम्स बनाती है विस्कप जिसे साल में चार सलबात खेला जाता है और इसमें हर साल करीब 12-13 टीमें हिसा लेती हैं ऐसा माना जाता है कि पिछले विस्कप में ICC ने एलेडी स्टम्स पर करीब 50 लाग रुपे खर्च किया गया था बीग पैस लिग में इसके सफलता के बाद इसे 2013 में पहली बार इसमाल किया गया था एलेडी स्टम्स फिलहाल वन डे और टी-20 में इस्तमाल होते हैं अमपारिंग में मददगार इस टेकनलोजी के बज़ा से इस्टम्स दुनिया के सबसे महेंगे स्टम्स होत इसलिए जब भी गेंद बेल पर लगती है अपने आप ही उसमें लाल बत्य जल जाती है। इस टमस्कित सेंसर की एक्यूरिसी ऐसी होती है कि ये सेकेंड के एक हजारवे हिस्से में भी हरकत पता कर लेता है। आपको जानकर हरानी होगी कि एक बेल की कीमत एक आईफोन के बराबर होती है। ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक से बनी बेल्स बाल की हलके से हलके टच को भी पता कर लेती है। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो इसे लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर करें।